दोस्तो वेलकम टू बैक माई चैनल लेटेस निउस तो लेटेस निउस में आप सभी का स्वागत है तो जितने भी वन विभाग भरती के लिए आवेदन करना चाहते हैं आज मैं उन सभी चात्रों के लिए एक लेटेस अपडेट लेके आया हूँ तो लेटेस अपडेट में आज मैं आप सबको इस वीडियो में प्रॉपर बताओंगा कि आपका MICHAEL कोई भी इन्डिया के महिला पूस आवेदन कर सकते हैं कैसे आवेदन करना है मैं सबकूश इस वीडियो में डीटेल से बताओंगा, एज लिमीट क्का होने वाली है, कौन-कौ प्वाइनली दोस्तों हम दो Estamos करते हैं तो चलिए इस ब सबसाइब से सटक्रों करते हैं तो आपको मैं बताउना जैसे की şur धैसे यहां पे पहली दक्ष क्रोंगे इस इस याँ नगाफ को मतलब कोई भी फीमेल का कोई OBC का हो या जनरल का हो कोई भी कास्ट का हो उसका निसूर के में फार्म भरा जाएगा ये किलियर हुआ आपका और मैं आपको सेकेंड बाद बता दू आप पेमेंट किसी भी माध्यम से करा सकते हैं तो चलिए नेश्टी जानते हैं तो मैं आपको बता दू एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए जैसा कि आपको मैं बता दू बारवी पास आपको बारवी पास होना चाहिए और बैचलर डिगरी साइंस इंगिनिरिंग फ्राम एनी रिकॉनाइज मतलब किसी भी आपको इंडिया में किसी भी इनुरसिटी से आ आप मतलब फॉर्म भरना चाहते हैं तो वह दस्वी पास उनके लिए मांगा गया है तो चलिए अव डिटेल से जानते हैं तो यहां पर देख सकते हैं आपको एज लिमिट दिखाई देर आगा यहां पर आपको एज लिमिट में दिखा दू मैं ब्रस ले देता हूं यहां अगर आप फॉर्डेस रेंजर में अपनी केसा मदब अगर आप फॉर्डेस रेंजर में इसे अपनी केसा मतलब आप अपलाई करना चाहते हैं तो आपकी उमर जो है तीस साल मतलब आपकी उमर तीस साल है तो आप इसमें अपलाई कर सकते हैं और विल्ड लाइफ में के लिए जो वैकेंसियां है 4545 वैकेंसियां और फारेस्ट रेंजर के लिए जो वैकेंसियां है 417 मतलब 417 जो है जनरल के लिए के लिए उनके लिए पंचानबे है यस्टी के वाले के 21 है तो यहां पर आपको कमपर्म हो चुका है और विल्ड गार्ड में दस भी पास भी आवेदन कर सकते हैं इसका क्या है 1244 जो है जनरल के लिए है और यस्टी के लिए 240 है और यस्टी वाले के लिए 141 है तो आपको और आपको बताता हूं है चलिए बात करते हैं कि आप पर सेलेक्शन कैसे लिया जाएगा तो मैं आपको सलेक्शन में आपको बता दू अगर आप फीजिकल एक्जामिनेशन टेस्ट होगा उसके बाद राइटेंजामिनेशन ह इंटर्वी होगा डाकुमेंट वेरिफिकेसन होगा मतलब इतने तारिक से होगा अब मैं आपको पता दूँ आपको आवेधन कब से कर रहा है मतलब आपको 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 देख लिए कि कौन से से रही है कितना तो अगर आप फॉरेस्ट रेंजर पत्प्पे आवेधन करना चाते हो तो यहां पर दिखाई पल रहा होगा यहां पर देख लिए अगर आप इस पत्पर आवेधन करना चाते हो तो आपकी सलेरी है वावन सुस्ट लेकर बीस हजार दो से तक यह इस के लिए अगर आप विल्ड लाइब गौड पर आविदन करना चाहते हो तो आपकी सलेरी रहेगी तो चली जानते हैं कि डाकुमेंट कौन-कौन से लग सकते हैं तो चली उसके पारे में भी जान लेते हैं तो यहां पर देख लीजिए मैं सीधा नीज पर आ चुका हूं तो जो आपकी पढ़ाई में आपको आते हैं डाउट्स तो पांच सेकेंड्स में डाउट्नेट के साथ करो ने आउट बस अपने सवाल की फोड़ कीचो क्रॉप करो और तुरंच वीडियो सलुशन पाओ फिर चाहे आपका सवाल फिजिक्स, केमेस्ट्री, मैट्स, बायलोजी का हो सबी सवालों के वीडियो सलुशन बस पांच सेकेंड में आपको मिलेंगे डाउट्नेट अप पर इसके साथ ही डाउट्नेट पर चल रहे हैं इंडिया की नंबर वन डेली ऑनलाइन वीडियो क्लासिस वो भी इंग्लिश और हिंदी मीडियम में जहां पूरा कोर्स पढ़ाया जा रहा है तो आज ही जाकर इन कोर्स का हिस्सा बनेगे और डाउट्नेट अप इंस्टॉल मतलब इस प्रकार से आपके आपके पास डाकुमेंट होने चाहिए उसके बाद आपको जाती प्रमाल पत्र भी होना चाहिए यहां पर आप देख लिए यहां पर क्या लिखा गया है कि जाती प्रमाल पत्र निवास प्रमाल पत्र जन्मतिती प्रमाल पत्र पासपोर्ट मतलब इतने अगर डाकुमेंट आपके पास हैं तभी आप इस फॉर्म के लिए अपलाई कर सकते हो तो आपको ये भी चीज़ कंफाम हो चुका है अगर आपको मैं बता दू इसी प्रकार से कोई और अपडेट आता है तो मैं आप सबको अपडेट करा दूँगा अगर आप इ कुछ कर सकते हैं वहाँ पे ज्यादा कुछ करना नहीं है आप अपना नाम ही ढलना है क्वाइख कर लो ताकि मैं कोई भी फारेस्ट के गाड हो या कोई वेकेंसियां हो जिसमें आल इंडिया एलिजबर हो या आप किसी भी राज के हो एलिजबर हो मैं आप सब के लिए अपडेट करा दूँगा लेटेस्ट नीज कोई भी लेटेस्ट अपडेट आता है तो सबसे पहले बच्चों को प्रोवाइट करता है तो इसलिए आप लोग चैनलो सबस्क्राइब कर लो बेल आइकन को प्रोवाइट कर लो ताकि मैं कोई भी अपडेट ले करा हूँ तो मैं आप सब को अपडेट करा सकूँ तो जैहीं दोस्तो नमस्कार फिर से मिलेंगे अगले वीडियो में तो जैहीं दोस्तो